Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bbmku semester 4 वाले विद्यार्थियों के लिए। कहने का अर्थ यह है कि जो भी विद्यार्थी bbmku से हैं और Semester 4 में है, मीन्स Semester 4 का एग्जामिनेशन देने वाले हैं, उन विद्यार्थियों के लिए आज का वीडियो जो है बहुत ही स्पेशल होने वाला है, ठीक है। क्योंकि देखिए आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Semester 4 के Vac पेपर के बारे में कि आपके Semester 4 में जो Vac पेपर का एग्जाम होने वाला है वो Vac पेपर में होने क्या वाला है, सब्जेक्ट क्या रहेगा, ठीक है। उसके साथ साथ आपका जो Vac पेपर का जो एग्जामिनेशन होगा वो एमसीक्यू बेस्ड होगा या सब्जेक्टिव बेस्ड होगा, चलिए ये बात भी सही है। उसके साथ साथ बातें स्टूडेंट के मन में ये भी उठ रहा है कि आखिर हमारा जो Vac पेपर होगा वो इंग्लिश में होगा कि हिंदी में होगा, ये भी क्वेश्चन उठ रहा है, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस को हम लोग इस वीडियो के अंदर में डील करने वाले दोस्तों कि आखिर हमारा जो Vac पेपर पढ़ेंगे उसमें से पढ़ना क्या है, ठीक है, और वो एमसीक्यू बेस्ड रहेगा, सब्जेक्टिव रहेगा या तो फिर इंग्लिश रहेगा कि हिंदी रहेगा, हर चीज़ों के बारे में हम लोग क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप Semester 4 के स्टूडेंट हैं और bbmku के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो हम लोग को Vac 2 पढ़ना है और Vac 2 में जो है ना हम लोग को Environmental studies पढ़ना है, जिसको हिंदी में कहते हैं पर्यावरण अवनयन। क्या कहते हैं? पर्यावरण अवनयन कहते हैं, ठीक है। जब आपका एग्जामिनेशन का रूटीन निकाला गया है तो एग्जामिनेशन का रूटीन में आपको ये चीज़ नहीं दिया हुआ है कि Environmental studies आपको पढ़ना, आपको खुद से देखना पड़ेगा कि आपका सब्जेक्ट जो है सबका सबका सेम सब्जेक्ट है Environmental studies. मीन्स Vac 2 में जो है सब विद्यार्थियों को जो है यही पढ़ना है, Environmental studies पढ़ना है, ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं पर्यावरण अवनयन। क्या कहते हैं? पर्यावरण अवनयन कहते हैं। और इसका शॉर्ट फॉर्म जो है ईवीएस होता है। क्या होता है? ईवीएस, ठीक है। तो आप ये समझ गए कि Vac 2 पेपर में जो है सबको पढ़ना है क्या? Environmental studies, ठीक है, एनवायरमेंट स्टडीज पढ़ना है, पर्यावरण अवनयन पढ़ना है, है ना। अब बात यहाँ पे आता है कि ये एमसीक्यू रहेगा कि सब्जेक्टिव रहेगा, क्या रहेगा? एमसीक्यू रहेगा कि सब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। लेकिन इसके पहले मैं ये बताने से पहले मैं इसके सिलेबस को आपको बता देना चाहता हूं कि आखिर इससे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आपको सिलेबस दिखा देना चाहता हूं, ठीक है। और सिलेबस के साथ साथ मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग WhatsApp Group और Teligram Group में जुड़ना चाहते हो, ठीक है, तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। उसके साथ साथ इसके जितनी भी तैयारी है सारे के सारे तैयारी आपको मेरे ही चैनल पर मिल जाएंगे, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आपको सर्च करना है यूट्यूब पे only for RK Centre bbmku semester 4 आपके सामने खुल करके आ जाएगा। और नहीं अगर आता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक डाल दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग सारे क्लियर कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि इसका सिलेबस कि आखिर Vac 2 का सिलेबस क्या है, पर्यावरण अवनयन का सिलेबस क्या है, इसमें से हम लोग को किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा सिलेबस, ठीक है, Environmental studies का सिलेबस है ये, ठीक है। इसके अंतर्गत में इस प्रकार के क्वेश्चन है जो कि इंग्लिश में है, ठीक है। अब जब इंग्लिश में है तो आप लोग को थोड़ा सा दिक्कत लग रहा होगा, बी एस सी टू भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। मैं इसको हिंदी में आपको ट्रांसलेट करके दिखा देना चाहता हूँ कि क्या क्या इसमें से है, ठीक है, ताकि आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ सके कि क्या क्या चीज़ें इसमें से हम लोगों को पढ़नी है। तो देखिए दोस्तों, उसी का इंग्लिश का हिंदी मैंने यहाँ पर ट्रांसलेट कर दिया है, है ना। यहाँ पे देखिए चौथा सेमेस्टर दिया हुआ है और पर्यावरण अवनयन यहाँ पे दिया हुआ, पर्यावरण अवनयन था, ठीक है, तो पर्यावरण अवनयन यहाँ पे दिया हुआ है और बी एस सी टू यहाँ पे था, ठीक है। अब देखिए इकाई वन में हम लोग को पढ़ना है पर्यावरण को समझना, पर्यावरण के बारे में पढ़ना है कि पर्यावरण का अवधारणा क्या है, महत्व और घटक के पर्यावरण किसको कहते हैं, इसके क्या क्या महत्व है, क्या क्या घटक है, उसके बारे में पढ़ना है। पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में पढ़ना है, पारिस्थितिकी के बारे में पढ़ना है, ठीक है, ये चीज़ के बारे में पढ़ लेना है। फिर दूसरा आपको पढ़ना है पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना और कार्य, कि आखिर पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है उसका कैसा संरचना होता है, कैसा कार्य होता है, उसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। फिर यूनिट टू में हम लोग को पढ़ना है प्रदूषकों के स्रोत और प्रकार तथा उनका प्रभाव, कि प्रदूषक जो होते हैं उसका क्या क्या स्रोत होता है, प्रदूषण का क्या क्या स्रोत होता है, क्या क्या प्रकार होता है और उसका क्या क्या प्रभाव पड़ता है, उसके बारे में पढ़ना है। फिर वायु प्रदूषण के क्या कारण होते हैं, परिणाम क्या होता है, नियंत्रण, जल प्रदूषण के क्या परिणाम है, कारण है, नियंत्रण, इसके बारे में पढ़ना है। मृदा प्रदूषण के बारे में भी पढ़ना है, ध्वनि प्रदूषण और ग्लोबल वार्मिंग के बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, इसके क्या कारण है और क्या प्रभाव है, अम्ल वर्षा क्या है, इसके बारे में हम लोग को जानना है, ठीक है। मीन्स इसके अंतर्गत हम लोग ये सब चीज़ से क्वेश्चन आपका एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। आगे देखिए यूनिट थ्री में हम लोग को पढ़ना है जैव विविधता और प्राकृतिक संसाधन। किसके बारे में? जैव विविधता और प्राकृतिक संसाधन के बारे में हम लोग को पढ़ना है कि आखिर प्राकृतिक संसाधन कैसा है, हमारा जैव विविधता जो है वो खतरे में कैसा है, इसका संरक्षण कैसे करना चाहिए, उसके बारे में जानना है। उसके बाद इसी में पढ़ना है आपको प्राकृतिक संसाधन के बारे में। किसके बारे में? प्राकृतिक संसाधन की, प्राकृतिक संसाधन किसको कहते हैं, नवीकरणीय संसाधन क्या है, गैर नवीकरणीय संसाधन क्या है, इसके बारे में हम लोग को जानना है। और यही सबसे क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जामिनेशन में आने वाले हैं। तो मैंने आपको दिखा दिया कि पर्यावरण अवनयन का सिलेबस क्या है, मीन्स पर्यावरण के बारे में आपको जानना है, पर्यावरण क्या है क्या नहीं है, इसी से रिलेटेड जो है आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक हम लोगों ने मैं, मैंने आपको बता दिया कि इसका सिलेबस क्या है। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में जो है दोस्तों मैं आपको इसका vvi questions करवा दूंगा, उसके साथ साथ मैं आपको कंफर्म बता दूंगा कि आपको हिंदी में पढ़ के जाना है कि इंग्लिश में पढ़ के जाना है। लेकिन अभी मैं आपको इतना बता देना चाहता हूं कि आपका जो क्वेश्चंस आएगा बी एस सी टू का वो एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। क्या एमसीक्यू बेस्ड रहेगा? आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो एमसीक्यू रहेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपके मन में जो सस्पेशन चल रहा था कि ये एमसीक्यू होगा कि सब्जेक्टिव होगा, तो ये जो है ना, ये एग्जामिनेशन जो है वो क्या होगा, एमसीक्यू बेस्ड होगा, ठीक है। क्या होगा? एमसीक्यू मीन्स ऑब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में जो है आपका आएगा दोस्तों, उसमें आपको vvi questions मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको ये पता चल जाएगा कि वो इंग्लिश में पूछा जाएगा कि हिंदी में, मीन्स वो जो प्रश्न आपका आएगा वो हिंदी में रहेगा कि इंग्लिश में रहेगा, ठीक है, वो सारे चीज़ आपके बता दिए जाएंगे, ठीक है। तो इस रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन होंगे दोस्तों तो मुझे पूछ सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।